Stories of Evolution मतलब विकास के लिए कौन-कौन से सिध्धान्त आए विकास के सिध्धान्त टॉपिक का नाम होगा विकास के सिध्धान्त तो हमें यहाँ पर विकास के सिध्धान्त के विशय पर बात करनी है कि आखिर विकास के लिए कौन-कौन से साइंटिस ने क्या-क्या सिध्धान् अभी तक तो हम evidence तलास रहे थे अभी तक तो हम प्रमाड तलास रहे थे इन प्रमाडों के आधार पर किस किस scientist ने अपने अपने ग्यान को व्यक्त किया बताया कि आखिर ये topic कैसे आगे बढ़ पाएगा ये topic आगे कैसे बढ़ पाएगा तो इसलिए हम इस topic के बारे में पता ह को शेर कर दीजे, बताइए कि लास स्टार्ट हो चुकी है और ये क्लास बहुत जाज जरूरी है आप लोगों के एक्जाम के लिए, विकास चैप्टर बहुत complicated चैप्टर है, इसलिए आप इसे पढ़िए, इससे पहले आप लोगों के एक जानकारी दे देते हैं कि विक्रम सर is now part of doubtnet family, हम doubtnet family के साथ में associate हो चुके हैं और अब हम doubtnet family के साथ मिलकर काम कर रहे हैं, doubtnet family के साथ चुकी हम आए हैं, इस वज़े से हमने एक नई batch launch किया जिसका नाम है विजेता बैच, विजेता बैच में कक्छा 11 और 12 के लिए, कक्छा 11 और 12 के लिए हिंदी माध्यम का आपको एकदम minimum मतलब almost एकदम negligible fees है, आप इसे join करिए और अभी से लेकर जनवरी तक के समय तक के बीच में 16 सितमबर से जनवरी लाज तक ये class चलेंगी और इस बीच में 3-4 मेने के भीतर आपके सारे course complete कर दिये जाएंगे, ये पका वादा है हमारा, ये हमारी team है, ये team ज physics पढ़ाने का, ये सबी हमारे team हैं जो आपको विजेता बैच में पढ़ाएंगे, इसके अलावा हमारे पास में doubtnet application के पढ़ने के क्या-क्या फायदे हैं, doubtnet application में पढ़ने के हमारे फायदे हैं कि सबसे बहतर हमारे पास में doubt solving platform है, जहाँ पर आप किसी भी प्रकार के सवा को पूछ सकते हैं, आपको बस एक click करना है, photo kitchen और photo kitchen के बाद आपके सारे doubt clear हो जाएंगे, ये एक बहुत ultimate features है हमारे application का, आप इसे जवाइन कर सकते हैं, हमारे best teachers, सारे teacherों के best team चुन-चुन के आपके लिए लाई गई है, और ये team आपको पढ़ाएगी सारे subject, इसके class notes आपको मिलेंगे, मुफ्त में मिलेंगे, means आप उसके लिए जो पे कर रहे हैं, उसी में आपको class notes भी मिलेंगे, daily homework मिलेगा, जिससे आप अपने पढ़ाई को और बढ़िया तयारियां कर सकते हैं, teachers की slide मिलेगी, जो teachers पढ़ा रहे हैं, वही slide आप लोगों को notes के form में भी मिल जाएगी, ताकि आप और भी दोबारा उसे देखकर teacher की style में उसे पढ़ सकते हैं, अगर आप interested हैं, join करने में interested हैं, आपको लगता है कि आपकी पढ़ाई अभी अच्छे से नहीं हुई है, interested नहीं है, तो आप अपने आपसे तीन सवाल पूछिए, कि क्या अभी तक neat level की है कि नहीं, ये बात भी आप ध्यान रखिएगा, अगर इन तीन सवालों का जवाब नहीं में आता है, तो आप तुरंत बिना सोचे समझे, 01247158250 में call करें, और अपनी पढ़ाई की सही सुरुआत कर सकते हैं, ये फैसला आपके लिए game changing साबित हो सकता है, जब आप 11 12 और 12 में हमसे पढ़कर, जब आप neat की preparation करेंगे, तो आप हमें miss करेंगे कि हमने आपको क्या बहतर concept दिया है, जिसके आधार पर आपका neat बहुत आसान हो जाएगा, क्या-क्या मिलेगा इस batch में आपको, इस batch में इसे हम कहते हैं VIP course, ये VIP course आप लोगों को कुछ amount पे करना आपको तुरंद के तुरंद जिस समय आप class attend कर रहे हैं, उसी समय पे, जैसे साम को 5 बिजे class हमारी recorded आपके प्रीमिया हुआ, आपको दिखाई दिया, उस समय पे जो teachers आपको बीच में doubt आते हैं, तो आप comment में बताएंगे, और वो comment में जो answer है, वो एक teacher वहाँ पर आपको तुरंद के तुरंद के तुरंद क्लियर करते जाएंगे, उसके अलावा तो वो teachers आपको advice भी करेंगे, सही answer देंगे, इसके अलावा doubt solving भी होगा, daily recorded classes आपको मिलेंगी, एकदम बहतरीन features के साथ में, इसके अलावा जो structured course है, उसमें आपको teachers के note मिलेंगे, class की slides मिलेंगी, daily homework मिलेंगा और हर हफ़ते आपका उसमें टेस्ट होगा, हफ़ते हमें जो आपका 6 दिन की classes हैं और एक दिन का test यह आपके लिए organize किया जाएगा, आप इसे join करें और बहतर join कर सकते हैं, आप इसमें syllabus में एक complete syllabus आपको मिलेगा, हिंदी छोड़कर आपकी सारी classes, सारी classes, यह सि subject to subject science की बस बात नहीं है, even English भी आपको इसमें मिलेगा, तो आपको जब एक इसमें कहीं फीस, आपको यह न लगेगी कहीं छोटा मोटा है, English भी वो एक weak point बन जाता है हिंदी मिडम के बच्चों के लिए, जो join तो करते हैं, लेकिन English आती नहीं, कौन पढ़ाए उसे, तो इ video solutions मिलेंगे, आपको आपकी NCERT के books की, क्योंकि सबस्या जरूरी NEET की preparation के लिए, 11-12 board की preparation के लिए, यही जादा है, PYSQs मतलब previous year question जो भी NEET में अभी तक पूछे गए हैं, board में अभी तक पूछे गए हैं, और अलग-अलग board में, अलग-अलग जगे पूछे गए हैं, वो आप भी बने विजेता, अगर विजेता बनना है, तो विजेता बैजवाइन करना पड़ेगा दोस्त, ओके, स्टार्ट करते हैं, आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ने वाले हैं, theories of evolution, means evolution का थियोरी सिधान्त क्या-क्या है, और हम पर करेंगे कुछ प्रफोलोजी एन सारीरी की और एनाटॉमिक की अधार पर भी हमने उनका प्रमाण पढ़ा था, एनलोगी ओर्गन, होमोलोगी ओर्गन, इसके लावा फिर हम लोगों ने पढ़ा embryological evidence, biological, chemical evidence की उनके बायो chemical भी समान थे, उनके सरीर के embryo समान था, embryological evidence, उसके बाद फिर हम ल प्रमाण की जा बात नहीं है, यहाँ पर evidence की बात नहीं है, आज हम पढ़ने वाले है theories of evolution, बहुत simple way में समझते हैं कि theories of evolution को मुख्य रूप से तीन scientist लोगों के इर्द गिर्द ही घुमती है, यह हमें पढ़ना है, यह NCRT में बहुत complicated तरीके से लिखा हुए एक topic में आपको बहुत clear simplify कर दूँगा, आप सभी अपने दोस्तों को share करिएगा और बताइगा कि क्या आप कोई topic अगर simplify नहीं है, तो आप इस topic को जरूर वीडियो देखे, एकदम 110% sure हूँ कि आपको समझ में आ जाएगा कि इस दुनिया में evolution के से धान्त के जितने भी जनक हुए, उन्हो लैमार्क मतलब हो लैमार्क नाम था इनका लैमार्किजम कहते हैं, तो इनके सिधान्त को लैमार्किजम कहते हैं, तो यह याद रखेगा चाहे आप इसे हिंदी में कहिए, चाहे इंगलिश में कहिए, तो अगर आप हिंदी में कहेंगे तो आप इसे कहेंगे लैमार्क जब हम इसे लैमार्क वाद कहते तो इन्होंने रियलिटी में क्या बताया इन्होंने बताया theories of inheritance of acquired character मतलब जरूरी जो अंग है जिन जरूर अंगों की जरूरत है जो characters जो लक्षण हमें चाहिए जो जरूरी है वही हमारे पीडी दर पीडी ट्रांसफर होते हैं हम इसे explain ये वो scientist थे लैमार्क साहब और इनके जो कारकरम के इर्दगिर्द जो जानवर घूम रहा था जिसपे इन्हों experiment किया वो जिराफ था बस इतना समझ ही अभी ठीक है तो पहला theory है लैमार्किजम ये लैमार्क साहब ने दिया था और लैमार्क साहब ने जिराफ के उपर काम क पहली बात दूसरे scientist जिनकी हम बात करने वाले हैं आज उनका नाम था Darwin साहब चाल्स डार्विन नाम था उनका तो दूसरा scientist कौन थे चाल्स डार्विन साहब अब चाल्स डार्विन की सकल ये है बहुत great scientist थे ठीक है ये भी बहुत great scientist थे इन्होंने दिया था theories of natural selection मतलब इन् nature ही चैन करती है जैसे कि मौत का example हमने जो पढ़ाता पतंगा का कि प्रकृती कभी सफेद को चैन की और प्रकृती कभी अनुकूल थी काले वाले के लिए तो कभी सफेद वाला अनुकूल हो गया और कभी काला वाला अनुकूल हो गया जो जिसके लिए अनुकूलता हुई व मतलब उत्परिवर्तन के बारे में बताया कि एक्चुली ये सारा कारिक्रम उत्परिवर्तन पे डिपेंड करता है और इन्होंने इसके लिए उपयोग किया प्रिम्रोज प्लांट ठीक है नाम जरूर याद रखेगा कि इसोंने किसका उपयोग किया तो धिर्विस साहब ने प्रिम्रोज प्लांट का उपयोग किया ये से नेच्छरल सेलेक्शन बताकर आपने डार्विनिजन साहब ने पतंगे को एक्जाम्पल लिया और लैमार साहब ने जिराफ को एक्जाम्पल लिस दिया एक-एक करके स्टार्ट करते हैं सबसे पहली थियोरी गजब के थियोर अगर अभी तक का concept आपको समझ में आ तो मुझे comment section पे yes no जरूर बताएं और जो हमारे doubtnet के विद्यारती है वो आप मुझे बता सकते है yes no आपको समझ में आया है कि नहीं आया है सबी लोग बहुत focus करके पड़े पहला theory लैमार्किजम theory of inheritance of acquired character इन्होंने किस विशेव को बात बताई थी acquired character का मतलब होता है कि जो लक्षण का हम ज़्यादा उपयोग करते हैं वो हमारे पीडी दरपीडी develop होता जाता है इन्होंने क्या बताया फ्रांसी सी प्रक्रति विज्ञानिक थी जिनका नाम था लामार्क और लामार्क जो थे इन्होंने कहा कि जीवों का विकास उनके उपयोग और अनुपरियोग पर depend करता है उपयोग और अनुपयोग जादा उपयोग अगर किसी अंग को करेंगे तो वो अंग बढ़ जाता है और जब जब हम किसी अंग का उपयोग बहुत दिनों तक नहीं करते हैं तो वो ग्रोथ नहीं होता है समझ मैं, that is called the theories of inheritance of acquired character, मतलब लक्षणों का, मतलब आवश्यक लक्षणों का, आवश्यक या कहना चाहिए उप्योगी, जिसका हम उप्योग कर रहे हैं, उप्योगी लक्षण वाले अंगों का, वाले अंगों की वन्शागत की, ठीक है, आप इसे कहेंगे वन्शागत की, ठी इनका जादा उप्योग हो रहा है, ये लैमार्क साहब ने कहा, इस बात को प्रूफ करने के लिए इन्होंने दो एक्जामपल लिये, पहले एक्जामपल लिया इन्होंने जिराफ का, पहले एक्जामपल लिया इन्होंने जिराफ का और जिराफ का कहा, कि सुरुआत में जि उपर के पत्तों को खाना था इसलिए इन्होंने साल दर साल दर साल ऐसे उपयोग किये और उपयोग करने की वज़े से इनको चुकी उपर के खाने खाने थे इस वज़े से इनकी जिराफी गर्दन बढ़ती गई और इसलिए जिराफी गर्दन आज इतनी बड़ी है क्योंकि ये हमेशा कोशिश करते थे कि इन्हें ऊपर के जो पेड़ हैं, उनके पत्तियां खाएनी चाहिए, इसलिए इनका उपयोग, इन्होंने कहा कि इन्होंने जादा उपयोग किया गर्दन का, हमेशा उपर की चीज़ों को खाने की कोशिश की, इस वज़े से इनकी गर्दन बढ गई, दूसरा एक उपयोग बताया, कि जो सरीश्रफ हैं इनके सुरुवाती इनके पास में पैर हुआ करते थे, बाकी जितने भी रेप्टाइल्स हैं, बाकी सब सरीश्रफ के पास पैर हैं, सिर्फ साफ के पास नहीं है, क्या रिजन है, तो जो स्नैक हुआ करते थे, उन्ह करने लग गए, क्रीपिंग करने लग गए, सतह से चलने लग गए, इनके पैर धीरे-धीरे की ज़रॉरती नहीं पैर चले गए, तो इन्होंने ये बताया कि हम जिन अंगों का ज़्यादा उपयोग करते हैं, वो अंग बढ़ने लग जाते हैं, वो ही अंग विक्सित होने लग जाते हैं और वो लक्षण विक्सित होते हैं और जिन लक्षणों का हम उप्योग जादा नहीं करते हैं वो लक्षण उप्योग नहीं करते हैं वो हमें उप्योग हो धीरे-दीरे खतम हो जाते हैं बहुत हद तक इनकी बातें कई बार सही भी लगती है एक्जामपल के ल जाता है ऐसा लोगों ने कहा लेकिन लैमार्व सहाब ने अपने आपको बहुत जादा क्लियर प्रूव नहीं कर पाए जब इनकी उपर क्रॉस कोशन आया तो क्रॉस कोशन को प्रूव नहीं कर पाए समझे जिराफ का उधारन दिया उचे पेड़ की फुनगियों की पत्यों क चरने के लिए अपने गर्दन की लंबाई बढ़ा कर अनकूलन कर लिया इन्होंने बताया कि गर्दन की लंबी विशिष्टता जो है उत्तर जीविता सने विशिष्टता को उत्तर जीविता ये बहुत लाइन है विशिष्टता की उत्तर जीविता संतती ये लाइन है acquired character जो है हमेशा in return होगा और वर्षों से वर्षों बाद धीरे धीरे जिराफ की गरदन ऐसे बढ़ी होगी इन्होंने ऐसा कह दिया साब का पैर ऐसे ही धीरे धीरे कम हुआ होगा सुरुवात में उसने उसका उपयोग कम कर दिया तो उपयोगिता कम हो गई इतनी गरदी लंब इसका example बताते हैं अगर बहुत जादा exercise करने पे इनसान पहलवान बन गया तो वो पहलवान बन जाता है तो अगर उसके बच्चे भी पहलवान होने चाहिए उसको भी exercise करने क्या वशक्ता नहीं होनी चाहिए तो क्या ऐसा होता है ऐसा नहीं होता है अगर एक इनसान लगात पास में पैर ना रहा हो, गर्दन बड़ी रही हो, धीरे-धीरे हो गई हो किसी कारण से, लेकिन इन लक्षणों का पीड़ी-दर-पीड़ी कैसे जाता है, इस बात को इन्होंने प्रूव नहीं कर पाए, मतलब बताए इन्होंने सही बात, नो doubt उसमें कोई कमी नहीं थी, ले कर ऐसा कुछ होता तो, तो इसलिए इन्होंने कह दिया, कि ये थोड़ी सी बात गलत है, और ये आजकल इस बात को कोई नहीं मान रहा है, इसके बाद थोड़ी सी नई बातों को लेकर कुछ और साइंटिस्ट आए, और उन साइंटिस्ट में सबसे फेमस साइंटिस्ट है, इनका नाम था डार्विन साहाब, तो इन्होंने दिया नैचुरल सेलेक्शन, प्राक्रतिक वरण, प्राक्रतिक चुनाओ का नाम दिया, इन्होंने अपने थियोरी को, अपने कारकरम को प्राक्रतिक चुनाओ का नाम दिया, कि इस दुनिया में जो कुछ भी लक्षण आया जा रही है वो reality में प्रकृती ही उसे चैन कर रही है प्रकृती के अनुकूल है तो वो उसको accept कर ले रही है और प्रकृती के प्रतिकूल है तो वो उसको हटा दे रही है डार्विन सहाब बहुत ज़ादा दिमागदा scientist तो इन्हेंने कुछ ऐसी बाते कह दी जिसे आज तक कोई गलस साबित कर ही नहीं सकता एक्जामपल के लिए इस दुनिया में वही इनसान अपने आपको survive कर पाएगा जो fittest प्रकृती के अनुसार जो सर्वोत्तम है उसी की अनुकूलता जो सर्वोत्तम है वही जो है आपका next generation में उत्तर जीविता है इन्होंने एक point दिया उस point को हम कहते हैं वो विशिष्टता की थी और इन्होंने कहा सर्वोत्तम विशिष्ट नहीं सर्वोत्तम की उत्तर जीविता ये line को हम कहेंगे सर्वोत्तम की उत्तर जीविता मतलब यह है कि जो जीव उस समय प्रकृती की अनुसार सर्वोत्तम अनुकूल रहेगा वही जिन्दा रहेगा और वही अपने आपको ढाल पाएगा चाहे वो जैसा भी रहे बड़ा हो छोटा हो लंबा हो बड़ा हो इससे कोई मतलब नहीं मतलब है कि लक्षण वही बनते हैं जो सर्वोत्तम हो वही जीव अपने आपको बना पाते हैं और जीवन परियंत चल पाते हैं और ये बिल्कुल सही बात है, survival of the fittest, ये line, जीवन परियंत पहले भी सही थी, आज भी सही है, आने वाले समय पर भी सही रहेगी। इन्होंने इस बात को प्रूफ करने के लिए बहुत महनत की, इन्होंने क्या किया, एक cell ship ली, अपनी बात को समझने के लिए, एक cell ship का उपयोग किया, जिसका नाम था HMS Beagle, याद रखिएगा, ये वो great scientist है, जिनका नाम था Darwin, इन्होंने एक cell ship का उपयोग किया, पूरे विश जहाई दिया, जहाँ जहाँ वो गए, और जहाँ जहाँ उन्हें जो जो चीजे दिखाई दी, उन चीजों को उन्होंने अपना चित्रन में, अपने कहानियों में एड किया, अब वो कहानिया क्या लिखी, इसमें एक Alfred Wallace, ये scientist थे, and Thomas Malthus, ये दो scientist भी Darwinism के संसमरण में काम क किया, साथ में कौन थे, Alfred Wallace को भी एड किया, और Thomas Malthus को भी एड किया, इन्होंने लगभग वैसा वैसा ही काम किया, इन्होंने क्या किया, मलय आर्क पैगलो इस वपन कहते हैं, मलय आर्क पैगलो ये portion पे काम किया, इन्होंने ठीक इसी समय पर इसके आसपास यही निसकर्स इन्होंने बताया कि ये जानवर, ये जीव जन्तु जो होते हैं, मलय आर्क पैगलो ये जो छेतर है, ये जो इस ट्रक्चर है, ये भी ऐसा ही जैसे डार्विन सहाब कहते थे, और Thomas Malthus ने समिस्टी के संदर्ग में कारियों को डार्विन को प्रभावित किया है, ठीक है, त अपना भी कुछ कारकरम किया, ये चारो पांचो नाम बहुत इंपोरेंट है, खुद डार्विन सहाब का नाम, इसके लावा HMS Beagle का नाम, Alfred Wallace का नाम, इन्होंने मलय आर्क पैगलो में काम किया, और इसके अलावा आर्क पैगलो जिसे अपन कहते हैं, Thomas Malthus का नाम, जिनोंने समिस्टी पर काम किया, डार्विनिजम की बाते जब आती हैं, तो डार्विनिजम की बाते एकदम सीधी जी बात है, survival of the fittest, जैसे example के लिए हमने अभी कर दिन पहले पढ़ा, डार्विन फिंच की बात, डार्विन की जो फिंच थी, उसने देखा कि वो अचानक से उसे प्रूरत थी, भूख थी, वैसा वो अपने आपको पनवड कर लिए, उसी तरह सारे जीव जन्तु जो हैं, अपने आपको बदलते जाते हैं, समय के अनकूल अपने आपको बदल लिए, वो जिंदा है, जो नहीं बदल पाया, वो मर जाएगा, इस बात को प्रूफ करने के लिए, उन्होंने दो बातों को समझाया, सबसे पहला वर्ड यूज़ हुआ, फैमली ब्रांचिंग और दूसरा हुआ, नैचुरल सेलेक्शन, फैमली ब्रांचिंग का मतलब होता है, कि यहां पर आया, कि फैमली का मतलब हो गया, समिस्टी, यह वर्ड आया, समिस्टी हो गया कुल, और ब्रांचिंग का मतलब हो गया, उसका साखा, तो समिस्टी की साखा को अगर हम देखें, तो उसमें बहुत जादा उसने समानता देखी और उस आधार पर समझाया, और दूसरा हुआ, नैचुरल सेलेक्शन, आईए समस्टे दोनों पॉइंट को, दोनों का क्या मतलब है, पहली बात इन्होंने बताई, कि ब्रांचिंग फैमिली के बेसिस में इन्होंने कहा, कि दुनिया के जितने भी प्रजातियां है, जितनी भी प्रजातियां है, एक्जामपल के लिए आप यहाँ पर मान लेते हैं, कि फैमिली जो साखा है, ब्रांचिंग, कहा बदल गए जैसा जैसा रूप इनका था बदल गए ये point लिखना की जैसा जैसा इनका रूप बदलता गया इनके कारे बदलते गए ये खुद भी बदलते गए ये concept यहाँ पर बना example आपके सामने है कि सब हो चाहे यहाँ पर जानवर हो फल हो पक्छी हो जितने भी हैं इन सब के ancestor समान हैं इनकी जो family branching है जो साखाएं हैं वो ऐसे ही बने हुए हैं एक ही था एक ही point से सब को सुरू हुआ और वहीं से आगे जा जाकर सारी चीज़े बदल गई इस परिस्तिती को हम कहते हैं family branching इसे हम क्या कहते है family branching इसको shortcut में समझने के लिए आप finch का सहारा ले सकते हैं सहारा ले सकते कि कैसे एक ही प्रकार का पक्षी कि चोच किसी की लंबी किसी की चोड़ी किसी की छोटी किसी की नुकीली किसी का कुछ और किसी का कुछ और तरीके से जो है किसी के पास में लंबी चोच है किसी के पास चोटी है किसी के पास ऐसी बड़ी चोच है किसी के पास थ परचनाएं हैं वो बदल गई इनके भोजन के अनुरूप इनके भोजन के आधार पर चीजे बदल गई ये concept हमारा कहता है family branching उम्मीद है समझ मैं होगा कि natural selection कैसे हो अच्छा ये बदले क्यों ये बदले इसलिए क्योंकि इन्हें आवश्चकता थी बदलने की अगर ये नही नहीं बदलते तो मर जाते ये अपने आपको बदल नहीं सकते थे तो मर जाते तो इसलिए बदलने के लिए प्रकृति के अनुकूल अपने आपको ढ़ालने के लिए ये लोग बदल गए प्रकृति के अनुरूप अपने आपको ढ़ालने के लिए ये बदल गए और जब य आर्सूपियल का एक्जामपल देखते हैं तो भी आपको ये बात समझ में आती कि सबके पास में एक सिशु धानी है, सबके सबके पास में पाउच है पेट के पास में, अब सबके पास पाउच है मतलब सबके सब similarities शो कर रहे हैं, एक खास बात कैसे हो सकती है, कोई चूहा है, कोई बिल्ली है, कोई भेडिया है, कोई तसमानियन वॉल्फ है, कोई बंकेट है, कोई स्क्वारल है, आप क्या, फ्लाइंग स्क्वारल है, कोई बैंडिकूट है, ये सबके सब लेकिन अलग-अलग जानवर हैं, लेकिन सब में एक खास बात है, एक विशेश छेतर में रहत किया इस बात को लेकर तो ये दो-तीन बाते family branching को प्रदर्शिद करती है ये इस wishist की साखा को प्रदर्शिद करती है कि आज हम बले अलग-अलग हैं लेकिन हमारी जो साखाएं हैं वो जाकर एक जड़ पर जाकर मिलेंगी ये जो साखाएं हैं जो आज हमने निकाली हैं ये reality में देखा जाए तो एक नहीं दो नहीं करोडो साल पहले कभी अगर आप इतिहास निकालो तो आप अपकी जड़ एक पाओगे ये डार्विन सहाब का कहना था सारे जीव जन्तु कहीं न कहीं से एक दूसरे से similar है इनका थोड़ा सा बदलाओ जब हम इसको थोड़ा सा बदलाओ देख सकते हैं मारसूपियल का थोड़ा सा बदलाओ जब हम फिंच का देख सकते हैं तो हम ये भी मान सकते हैं कि सारे जीव जन्तु एक दूसरे से similar रहे हों पर अब अलग-अलग एक्जामपल लेंगे प्राक्तिक वरन का सबसे प्यारा एक्जामपल जो हमारे सामने है वो क्या है वो एक्जामपल था पतंगा का मौत चीक है मौत इसे अपन कहते थे इंडरस्ट्रियल इंडरस्ट्रियल मेलनिजम ठीक है ये अमने पढ़ा था मेलनिजम अब ये पॉइंडरस्ट्रियल मेलनिजम वाला जो पार्ट था वो क्या था यहां पर मेलनिजम यहां पर एकदम सीधी सी बात था कि कल तक जो जानवर जो मतलब सफेद पतंगा के लिए महौल सही था तो वो जिंदा रहता था ब्लैक पतंगा के लिए महौल सही नहीं था इसलिए वो जिंदा नहीं रह पाया लेकिन किसी कारण रवश महौल बदला और अब जबकि वाइट पतंगा के लिए मुस्किल है लास क्लास में मैंने पढ़ाया मुझे उम्मीद है आप सभी को ये बात याद होगी कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं क्या मेरी बात समझ में आ रही है या सनो ठीके तो ये पॉइंट ज़रूर ध्यान रखिएगा कि आखिर क क्या हुआ कि परिस्थितियां बदल गए और परिस्थितियां बदली जिस परिस्थिति में अपने आपको जादा अनकूल जानवर पाया वो जानवर वो जन्तु वो पौधा या जो भी रहा हो वो जिन्दा रहेगा और जो प्रकृति के प्रतिकूल रहेगा प्रकृति के दूर रहेगा, सर्वोत्तम नहीं होगा प्रकृती की चैन में प्रकृती जब चैन करेगी अगर आप उस समय सर्वोत्तम नहीं पाएगए तो आपको हटा दिया जाएगा समझ मैं मेरी बात, ये बहुत clear chain है, एकदम clear chain है, यहाँ पर कोई भेदभाव यहाँ पर ये याद रखना है कि वक्त की मांग जो है वो जब आप बदलोगे अपने आपको तो आप अगर पाओगे तो आप अच्छे हो, एक्जामपल के लिए आपने देखा होगा, हर cricket देखते हैं football देखते हैं, गेम की जो जरूरत है, उस हिसाब से खेलो, तियस क्रिकेट आपको खेलाया आप स्लो खेलो वंडे खेल रहा हो, फास्ट खेलो टी- Sullivan खेल रहा हो, और फास्ट खेलो अगर आप नहीं खेलो, आप कितने अच्छे प्लेयर हो इससे कोई मतलम नहीं है, आपका बहुत बड़ा कद है, आप सचिन तिंदुलकर के बेटे हो, या खुद सचिन तिंदुलकर हो, कोई मतलब नहीं, सर्भाइविल अब दफिटेस्ट, एक दिन आपको रिटायर होना पड़े हो टीम से बाहर, रियलिटी वही है कि चैन उसी का होगा जो सर्वोत्तम होगा, समय की मांग के अनरूप बहुत अच्छा होगा, कपिल देव जैसा आलराउंडर कभी पैदा नहीं हुआ लेकिन आज कपिल देव को हम टीम में नहीं रखा हुआ, क्यों? समय की मांग कुछ होर है, समय की मांग कुछ होर कहती है, वो अब सर्वोत्तम नहीं रहे गए हमारी टीम के लिए, तो सर्वोत्तम का चैन होगा, और जो वो करेगा वही यहाँ पर कारिक्रम को बढ़ाएगा, और यही डार्विन साहब ने प्रूफ किया था, कि यह नैचुरल सेलेक्शन मतलब, सर्वोत्तम का चैन किया जाएगा, वो छोटा है, बड़ा है, लंबा है, कैसा है कोई मतलब नहीं, हमें मतलब है कि उसका गुण प्रकृती की अनरूप मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है समझ मैं ही मेरी बात, बहुत बढ़ी है ठीक है, चली, अब इस बात को एक बात प्रूफ करने के लिए, तो मौत का पतंगा का एक्जामपल हो गया, कि बिफोर इंडर्स्टलाइजेशन, वो जिन्दा था सफेद पतंगा, और जैसे ही इंडर्स्टलाइजेशन और द्योगी करन हो गया, आसपास कॉलोनी समस्ते हो ना, कॉलोनी मतला बैक्टिरिया को गुरू करने के लिए एक प्लेट बनाई जाती है उस कॉलोनी में हमने क्या डाला था एक क्यामिकल डाला था यहाँ पर एंटिबाइटिक्स डाला था क्या डाला था, एंटिबाइटिक्स पहले एंटिबाइटिक्स नहीं था मानलो without एंटिबाइटिक्स है तो यहाँ पर जो बैक्टिरिया जो बैक्टिरिया एंटिबाइटिक का रेजिस्टेंड नहीं है वो जिन्दा था यह विशेस chemical के लिए यह प्रतिरोधक चमता इसको मिली हुई है इसको प्रतिरोधक चमता है और इसको प्रतिरोधक चमता नहीं है अभी जादा कौन जिंदा है जिसको प्रतिरोधक चमता जादा नहीं मिली हुई है वो जिन्दा है और जिसे प्रतिरोधक चमता मिली हुई है वो जिन्दा है भी यहाँ पर ठीक है किसी एक विशेस chemical के लिए अभी कोई बात नहीं दोनों आगे चलते गए आगे चलते गए अब यहाँ पर हमने धीरे-धीरे क्या किया हमने medium change कर दिया हमने इसका माध्यम बदल दिया माध्यम बदला तो हमने इस माध्यम में डाल दिया भाई antibiotics क्या डाल दिया मानलो यहाँ पर हमने antibiotics डाल दिया जो भी antibiotics हो गया और आप सभी जानते हैं भाई कि antibiotics मतला वो chemical जो bacteria को मार देता है अब कौन जिंदा रहेगा देखते हैं antibiotics हमने डाल दिया तो antibiotics की वज़य से डालने की वज़य से जिसके पास प्रेथरोधक च्चमता नहीं है वो तो मर जाएगा जिसके पास प्रतिरूधक चमता नहीं है, कल तक वो बहुत जिन्दा था, लेकिन एंटी बाइटिक्स डालने के बाद महल बदल गया, वक्त बदल गया, जजबात बदल गया, सब कुछ बदल गया, ठीक है, अब जब सब कुछ बदल गया, तो अब करें तो करें क्या, तो करना ये है कि जो प्रतिरोधी नहीं है वो तो मरने लग गया बिचारा जिसके अंदर immunity नहीं है उसको जिंदा रखने के लिए वो मर जाएगा और जो लाल वाला है मतलब जिसके पास प्रतिरोधक छमता है आ गया उसका दिन उसका time आ गया और जो लाल वाला है प्रतिरोधक छमता उसके पास में थी कल तक उसकी कोई value नहीं थी लेकिन जैसे ही हमने antibiotics डाला अब उसका दिन आ गया धीरे धीरे क्या हुआ प्रतिरोधक छमता blue वाले के पास में नहीं है वो जादा वृद्धी नहीं कर पाएगा लाल वाले का अनुरूप मौसम है क्यों क्यों क्योंकि लाल वाले के अंदर प्रतिरोधक ता है अब इसका समय आ गया, धीरे धीरे लाल वाले की population बढ़ गई और नीले वाले की population प्रजातियां अभी वहीं की वहीं अटकी होई है, कारण क्या है, मोहौल बदल गया, एक के पास प्रतिरोधक छमता थी और एक के पास प्रतिरोधक छमता नहीं थी, जिसके पास प्रतिरोधक चमता नहीं मिली हुई है कुछ इस तरह से आपका theory of darwinism चलता है ध्यान रखिएगा कि जब महौल बदलेगा तो सब बदल जाता है हो सकता है आज आज आपके लिए बहुत कुछ बढ़िया चल रहा हो लेकिन हो सकता है कल जाके शुसर्वां कि बदल जाए को अपको समय के अनुसार बदलना है जो समय के अनुसार बदलेगा वो अपने आपको chain करेगी प्रकरती चैन करेगी यहां पर प्रकरती ऐसे लोगों को chain करने की है जिसे antibiotic resistant नहीं है वो भी chain कर लिए लेकिन जब प्रकृति का मन करेगा प्रकृति में एंटीबाइटिक्स डाल दिया जाए तो एंटीबाइटिक्स से जो रेजिस्टेंट्स है वो जिन्दा रहेंगे बागी सब मर जाएंगे तो कभी अगर ऐसा बदल गया तो यह हाल होगा इसलिए अपने आपको प्रकृति के अनरूप ढालने की का आपका अबिलियत होनी चाहिए मनुष्य दुनिया की सबसे बड़ी प्रजाति आज बन कर उबरा है कि हम हर मौसम में हर जगह पर अपने आपको बदल सकते हैं चाहे ठंड हो चाहे गर्मी जीरो डिगी सेल्सेयस में भी अपने आपको रखना जानते हैं और 46 डिगी सेल्सेयस में 50 डिगी सेल्सेयस में भी अपने आपको रखना जानते हैं तापमान बड़े या घटे जो भी हो हम अपने आपको जिंदा रखना जानते हैं हम हर जगह पर हैं इसलिए मनुष्य सबसे बड़ी प्रजातियों म मजारी मेरी बात यहाँ पर, चलिए, अगले पॉइंट पर आते हैं, अब तीसरा पॉइंट, डार्विनिजम थियोरी ओफ नेचुरल सेलेक्शन के चार पांच विशेस विशेस बाते हैं, जिसके अधार पर ही ये विकास होता है, विकास होने के क्या-क्या रीजन हो सकते हैं वो डार्विन सहाब आप बताएंगे, सबसे पहला पॉइंट, नेचुरल सेलेक्शन होने का सबसे पहला पॉइंट ये है, हैरिटेबल माइनर वेरियेशन, हैरिटेबल माइनर वेरियेशन मतलब, वनसानुगत थोड़े थोड़े लक्षन भी इनको चेंज करते हैं, वनसा पहला चेंज ये हो गया, जो प्रकृती के अनुरूप रहे, एक्जाम्पल के लिए आपको मानलो कर बिटेन बेद दिया जाए, और तीसरी पीड़ी अगर आपकी चौती पार्चवी पीड़ी आएगी, तो धीरे धीरे आपकी पीड़ी जोए तुड़ी से गोरी पैदा हो होगी और आठवी नौवी पीड़ी हो सकता है, पूर एकदम सफेद गोरी पैदा हो जाए, तो ये वनशान उगत सुक्ष में विविदताएं हैं, छोटी छोटे चेंजेस हैं, जो पीड़ी तर पीड़ी बढ़ते जाते हैं, दूसरा, ओवर प्रोडक्शन, जनसंख्या का जीव का आति उत्पादन, ये भी मतलब कारण बनता है विकास का, कारण ये है, मान लो एक उत्पादन बहुत ज़्यादा बढ़ गया, अब वो आपस में कॉम्पेटीशन करेंगे, तो जब उनका कॉम्पेटीशन जादा होने लग जाएगा, तो वो आपस में ही लड़ने लग जाएगे, समझ में रहा है, किसी एक छेत्र में अगर बहुत जाद सेर हो जाएं तो वो आपस में ही लड़ने लग जाएगे, जो लड़ जाएगा, जो सर्वाइफ कर जाएगा, वो ऐस छेत्र का राजा बनेगा, बाकी सब मर जाएगे, हमारे में क्या हो रहा है, अगर हम प्रकुती में अपनी आबादी को कम नहीं कर पाएंगे प्रकुती को ज्यादा nux anh नहीं पहुंचाएंगे, तो प्रकुती हमें ऐसे ही मारते रहेगी समझमाई मेरी बात, ऐसा ही है, अगर किसी छेतर में किसी चीज की आबादी बहुत जादा बढ़ जाती है फिंच की आबादी बहुत जादा बढ़ गई थी तो क्या किया उन्होंने अपना भोज़ा नहीं बदल दिया अगर नहीं बदलता तो लड़ लड़के मर जाते आपस में ये भी विकास का कारण बनता है ये सब भी पॉइंट बनेंगे तीसरा limited natural resources सीमित प्राक्तिक संसाधन दुनिया में जो संसाधन है वो सीमित है अब अगर उसको उप्योग करने वाले बहुत लोग हो जाएंगे या उप्योग नहीं कर पाएंगे जैसा भी होगा ये भी विकास का कारण बनेगा क्योंकि अगर सीमित संसाधन है तो सीमित उसका उप्योग है प्रियोग है Natural Selection का एक और कारण है जीवन के लिए संघर्ष जो संघर्ष करेगा दस जीव जन्तु जीवित रहते हैं उनमें से जो संघर्ष के वज़े से जो सबसे बड़ा जिंदा रहा मजबूत था 2 billion से स्पर्म जो है आते हैं female vagina में और उनमें से केवल एक ही वहां तक पहुँच पाता है जो संघर्ष करके वहां पर जिंदा रह लेगा वो अपने आपको जिंदा रख पाएगा समझ मारी मेरी बात और वही जिंदा रहेगा example के लिए अब यहां से हम लोग चले गए मानलो किसी छेतर में जहां बहुत गर्मी पड़ती है वहां पर अगर हम वहां पर सर्वाइव कर गए तो हम अच्छे हैं जीवन के लिए संघर्ष भी विकास का कारण है संघर्ष में जो विजित होगा जो जीवा जीएगा विजेता बनेगा वही यहां पर राजा बनेगा और वही जिंदा रह पाएगा यह भी विकास का कारण बनता है और सबसे आखरी पॉइंट फिफ्थ पॉइंट मतलब सर्वस्रेष्ट का चयन प्रकृती हमेशा उसी का चयन करती है जिसके लिए उस प्रकृती के अनुकूल होगा सर्वस्रेष्ट होगा तो यह कुछ पाँच पॉइंट डार्विन की अनुसार मुख्य रूप से विकास के कारण बनते हैं और इन कारणों से विकास होता है इन कारणों से नैचुरल सेलेक्शन होता था और जो पाँच पॉइंट बहुत औथेंटिक है और डार्विन साहब को एक ग्रेट साइंटिस बनाने के पीछे यह रीजन है कि इन्होंने यह जो पाँच बाते कह दी है यह अपने आप में एकदम पत्थर की लखीर थी जिने कोई काट नहीं सकता हटा नहीं सकता समझ मारी मरी बात तो यह बहुत ज़रूरी बात था वनशानुगत सोप्षो परिवर्तन वगरे के बारे में पॉइंट याद रखेगा बहुत ज़रूरी पॉइंट अगले पॉइंट पे बात दे हैं तीसरा पॉइंट था मुटेशन थियोरी ओफ डीवरीज डीवरी साहब हुगो डीवरी साइंटेस का नाम था ये वो हैं ग्रेट साइंटेस जिनका फोटो है ये इन्होंने बताया कि इस दुनिया में सारा जो चेंज आ रहा है वो सिर्फ मुटेशन उत परिवर्तन की वज़े से आ रहा है डीवरी ने बदलता गया चेंज आते गए डीवरी ने बदल रहा है हमने पढ़ा है न सिकल सेले नीमिया में मुटेशन हो जाता है वगरा वगरा तो ये सारे परिवर्तन मुटेशन की वैसे आ है ये कोई छोटा छोटा परिवर्तन नहीं है पीडी दर पीडी 10 साल 20 साल 100 साल 200 साल लग रहा है ऐसा कुछ नहीं है जो भी परिवर्तन आना है वो परिवर्तन एकदम सड़न आएगा तुरण सिंगल स्टेप लार्ज मुटेशन छोटा सा चेंज हुआ और उसकी वैसे बहुत बड़ा सरीर में परिवर्तन आ गया जब भी हमें आवशकता पड़ेगे हम मुटेशन के द्वारा ही विकास को कर पाएंगे हमारी पूछ चली गए उनका कहना था मुटेशन के कांट चली गए ऐसा ही उनका कहना था तो इस बात को इनका कहा ह्यूगो डिवरीज ने कहा इवनिंग प्राइम रोस पे रिसर्च किया ये प्लांट है नाम याद रखेगा कि ह्यूगो डिवरीज ने किस पे उपर किया इवनिंग प्रेम रोस प्लांट पे हिंद इंग्लिश में, दोनों में यह कहते हैं, इन्हों ने किया, और इन्हों ने बताया कि इसमें mutation, मतलब उत्परिवर्तन का सिध्धान्त लागू होता है, उत्परिवर्तन का सिध्धान्त मतलब यह है, mutation का अर्थ है, जीव संख्या में सहसा आने वाला बड़ा परिवर्त मतलब बड़े बड़े परिवर्तन मतलब जीव में जो है मुटेशन का मतलब क्या है मुटेशन का मतलब अचानक से सदन चेंज हो गया हम उसे सदन चेंज कहते हैं अब अगर सदन चेंज होके बड़े बड़े जो परिवर्तन आते हैं ये कारण है mutation का, मतलब इनका अम्मत था, कि बड़े से बड़े उत्परिवर्तन ही, विकास के कारण है, ना कि छोटी छोटी विविरताएं, जिन पर Darwin ने बल दिया था, इन्होंने Darwin की बात को काट दिया, कह दिया कि Darwin साहब का जो point छोटा छोटा हो रहा है, ये सब बाते नही है, actually mutation की वज़े से सब कुछ हो पाता है, और येनों ने कह दिया, single step large mutation, ये शब्द है, और इनके कारेकरम को कहा जाता है, saltation method, ये English में थोड़ा सा हिंदी में दोड़ों में पूछा जाता है, कि saltation क्या है, आप कहेंगे saltation का मतलब होता है, कि mutation छोटा सा होगा, single step large mutation, mutation का क हैं, ये सब कोई मतलब के नहीं है, ये सब कोई मतलब के नहीं है, वो जो अमीद है, ये point आपको समझ में आ गया होगा, कि इनोंने क्या कहा, mutation ने कहा, कि उत्परिवर्तन याद्रचिक होते हैं, किसी भी दिशा में हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, कंपल सरी, दिशा हीन हो सकता है जबकि डार्विन ने बताया था कि विविताएं छोटी-छोटी होती है और वो दिशावान होती है उन्हें दिशा पता होती है किस दिशा में मुझे चेंज लाना है जबकि इनका कहना था कि ऐसा कोई बहुत बड़ी क्रमबध है लेकिन डीवेरिस के अनुसार उत्परिवर्तन ही प्रजाती की उत्पत्ति का कारण है इन्होंने कहा कि जो नई नई प्रजातियां उत्पन होती है वो उत्परिवर्तन की वज़े से ही होती है उनका होना उत्परिवर्तन की वज़े से ही हो पाता है ये कारण उत्परिवर्तन रहा होगा इन्होंने ये कहा इन्होंने इसे saltation भी कहा था विशाल उत्परिवर्तन का बड़ा कदम बताया एक बड़ा कदम उठाया single step और विशाल परिवर्तन large mutation single step large mutation means saltation कहा जाता है मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को ये concept बिल्कुल clear समझ में आ रहा होगा कहीं पर कोई concept में कोई भी दिक्कत नहीं होगी कहीं पर भी कोई topic आपको समझने में ऐसा दिक्कत नहीं होनी चाहिए ठीक है चली अगले point पे पहुंचते हैं अगला point क्या है हमारा अगले point पे आते हैं इसके उपर अब कुछ quiz कर लेते हैं देखते हैं क्या आपको समझ में है एक last one met revision one met revision में आज हम लोगों ने पढ़ा सबसे पहले लैमार्क साहब के सिध्धान्त के बारे में लैमार्क साहब सिध्धान्त के अलावा उनमें ने डीवरीज साहब के बारे में हमने पढ़ा कि दीवरीज साहब ने क्या बढ़ा ये तीन point बहुत important बहुत जरूरी आपके सामने ये हैं पढ़िएगा रिवीजन करिएगा लैमार्क साहब ने जिराफ की गर्दन बढ़ गई इस तरह बता दिया इन्होंने कह दिया कि डार्विन साहब का धीरे धीरे करमबध परिवर्तन है सबसे जरूरी डार्विन साहब का ही कारक्रम था इसके अलावा डीवरीज साहब ने भी इसके उपर explain किया था कि डीवरीज क्या हो सकते हैं अगले point पे पहुंसते हैं ये हमारे तीनो point थे हमने इसे पड़ा आईए quiz competition एक quiz देखते हैं कि क्या आपको मेरा point समझ में आया है या सनो ठीक है पहला सवाल पहला सवाल आपके सामने है कि डार्विन साहब ने इन में से किस जीव का उपयोग अपने प्रयोग में किया था सबी बच्छे yes और no और a और b और c d में option बताएंगे क्या सही जवाब है इसके लिए आपको दस सेकेंड में आपको इसका सही जवाब देना है और बताइएगा जार्विन साहब ने अपने एक्सपरिमेंट में किसका उप्योग किया था आपका समय सुरू होता है अब टाइम आउट which one is the right answer देखा जाये कितने प्रिस्थाट बच्चो ने सही जवाब दिया है हमारे डाउटनेट की विद्ध्यार्चियों ने कितना सही जवाब दिया है और हमारे यूट्फूब के बच्चो ने कितना सही जवाब दिया है ओके लगबग सभी बच्चों ने सही जवाब ही दिया है exactly कुछ लोग गलत कर रहे हैं लेकिन आप ऐसा गलत ना करें बिलकुल भी ठीक है बहुत basic सा point था और इसे बिलकुल ध्यान पर रखें तो yes, marsupial is a right answer, Australian marsupial का उप्योग किया था c, ठीक है, third option है marsupial, इसका सबसे सही जवाब मुझे उम्मीद है, आप लोगों की concept समझ में आ गया होगा अब हम next class में क्या पढ़ने वाले हैं, theories of evolution का हम next part पढ़ेंगे और इसके अलावा एक बहुत great scientist जिन्होंने बहुत बहतरीन तरीके से mathematics डाल दिया था biology में, उन्हें नाम है harde winberg principle, harde winberg का सिधानत भी हम next class में पढ़ेंगे thank you so much, अपना बहुत ध्यान रखिएगा, next class में पढ़ते रहिएगा और अपने दोस्तों को जरूर share करिएगा, कि अगर आपको लैमार्क साहाब को समझना है darwin साहाब को समझना है, mutation theory समझनी है, और यह पूरा chapter पढ़ना है तो अधिक से अधिक लोगों से खुब share करिए, बताइए, interesting chapter है, बहुत मज़ेदार chapter है ध्यान रखिएगा अपना, next class में मिलते हैं, अगर पसंद आई हो, तो like करें, comment करें और चैनल को subscribe कर दें गुटनाइट, बाइ-बाइ